नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारी येटूट चेनल में दोस्तों आप सभी को बता दे की कल सुभ़ 10 बच कर 55 मिनट से जी हाँ दोस्तों, यह समय से आप सभी के जीवन काल में होने वाले हैं बहुती बड़ा बदलाव जी हाँ दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह समय आपको एक ऐसा वेक्ति है जो बहुती बड़ा धोखा देने वाला है जी हाँ दोस्तों और अब वक्त आ गया है इनसे साब्धाम हो जाने का जी हाँ दोस्तों आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुती जादा महत्वुन होंगे और आपके भविसे के लिए बहुती जादा लापकारी सावित होंगे तो दोस्तों इन्हें बिलकुली मिश्णा करें और थोड़ा सा समय निकाल कर इस वीडियो को सुरू से आंदो तक बिल्कुली ध्यान से दिख लिजिएगा जिहां दोस्तों क्योंकि दोस्तों एसा दुस्मन है जो कि आपके जीवन काल में आपको कहीं के नहीं छोड़ेंगे जिहां दोस्तों और भगवान स्री कृष्ण जी ने भी यह बात खई है कि कभी भी अपने दुस्मन पर अपने आदत नहीं छोड़ता जी हां दोस्तों उसका जो आदत है जो चरित्र है वह वही काम करेगा तो दोस्तों समय रहते हो जाएं सब्धान क्योंकि दोस्तों इस दुस्मन ने इस सत्रू ने आपको पिछले कई स्वमियों से तंग करके रखा है आपने देखा है कि पिछले समय अपने कितनी महनत किया हैं, कितनी सारी समस्याओं का आपने सामना किया हैं, और अपने जीवन काल में इतनी खुषियाँ हासिल किये हैं, लेकिन दोस्तों, अगर आप INSPECवें अपने खुषियों को नहीं बचा पाएं तो दोस्तों ये आपकी सबसे बड़ी बेव कुफी हो आपकी भलाई है आपकी जीवनकाल की आपकी घर परिवार की ही भलाई है जी हां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आखिर कब तक आप अपने जीवनकाल में इतनी सारी दुखों को झेलते रहेंगे आपको भी तो जीने का अधिकार है जी हां दोस्तों दोस्तों हम आप सभ आपने जीवन काल में आगे बढ़ते रहें तरक्की और लोगन दरा मानप्रिष्था प्राप करते रहें जी हाँ दोस्तों लेकिन दोस्तों इस दुनिया की सोच आपके जैसा नहीं है आप चाहते हैं कि सभी के साथ मिल जुल कर रहें लेकिन दोस्तों कुछ लोग ऐसे होते हैं कोई ऐसा दुस्मन है जो आपके कारियों से जलते हैं आपके तरिकी से जलते हैं आपके अच्छा रहन सहन परिबार के साथ अच्छा मेल मिलाब से वह लोग जलते हैं और आप चाहकर भी उनसे पास रहना मुश्किल हो जाता है क्योंकि दोस्तों उनके अंदर आपके परती बहुती गलत भावना होती है जिहां दोस्तों तो दोस्तों समय रहते इस वेक्ति को आप अपने जीवनक जिएगा जिहां दोस्तों क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम आप सभी को वह सभी महत्पुन जानकारी देंगे कि कैसे आप इस वेक्ति को अपने जीवनकाल से निकाल सकते हैं कैसे आप इनकी पहचान कर सकते हैं कि आखिर यह वेक्ति कौन है आखिर क्यों ऐसा कर रहा ह यह क्या चाहता है जी हां दोस्तों यह दूस्मन दुबारा आप सभी के चीवनकाल पर ना आए इनके लिए दोस्तों आपको बहुती खास मंतर बताएंगे और अपने चीवनकाल को इस वेक्ति से केसे बचा सकती है तो दोस्तों सभी जानकारी बहुती गहरी तरीके से गरह ग कौन से कर आपके लिए भागे साली होंगे और कीन छेतरों में आपको कार करने से लाग की प्राप्ति होगी और भगवार महाकाल के आसिम आसिरवा से आपके घर के महाल में परवारिक जीवन में आपके परते एक छेतर में क्या-क्या खुस खबरी क्या-क्या बदलाव होंगे तो दोस्तों अंत तक देखिएगा उशे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेड बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल लिखेंगे दोस्तों महाकाल का आसिम असिर्वात आप सभी को प्राप्त होगा खुस या अना आपके घर में प्रारम हो जाएगे तो दोस्तों जरू ही लिखिएगा और अगर आप अपने दिमाग में बेठा लिए तो दोस्तों आपको आगे चल कर कोई भी दुख तकलिव कोई भी समस्या नहीं आएगी जिहां दोस्तों कि दोस्तों भगवान भोलेनाद हमेशा अपने भक्तों से यह बात कहते हैं कि सिकायत बंद करो अपनी तरब देखो और जहां जहां तुम्हें दुख पैदा होता है उसे खोजो गौर से तुमारे भीतर ही उसकी कारण मिलेगा उन कारणों को छोड़ दो में ऐसा कर रहे हैं जो व्यक्ति आपको लगता है कि यह आपके सत्रू है यह आपसे अच्छा हो ही नहीं सकता फिर भी दोस्तों आप उनसे बात क्यों करते हैं आज ही उन्हें अपने जीवन काल से निकाल कर फेंग दें क्योंकि आगे चलकर यह धोखा ही देंगे जी हां द भोलेनात का आसिम आसिरबात आप सभी को पराप्थ होगा जिहां दोस्तों तह है दोस्तों इससे के साथ बात करते हैं कि आखिर यह कौन वेक्ति है जो आपको यह दुनिया से उठाना चाहता है कि दोस्तों चोर को खासी और संत को दासी मुसिवत में डाल देता है प्यार देने से बेटा, बिगड़े भेद देने से नारी, लोग देने से नोकर, बिगड़े धोखा देने से यारी, जिहां दोस्तों, गुन मिले तो गुरु बनाओ, चीत मिले तो चेला बनाओ, मन मिले तो मित्र बनाओ, वर्ना रहो अकेला, जिहां दोस्तों, तो आई दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप अपने जीवन काल में अभी तक पीछे क्यों हैं, अब अपने जीवन काल में आगे बढ़ क्यों नहीं पा रहे हैं, क्या गलती आप कर देते हैं, जो कि दोस्तों, दुनिया भी आपको एक अच्छा इंसान नहीं समझती, जी हां दोस्तों, दोस्तों अपने दूस मन को साथ ही को बता देते हैं जिहां दोस्तों इसे भी दोस्तों आपके जीवन में बहुत ही बड़ा नुकसान हो जाता है जिहां दोस्तों तो दोस्तों इन बातों को आप बिल्कुली ध्यान रखें जिहां दोस्तों और दोस्तों आपको अब कौन से मंत्रों को कौन से उपाएं को करना चाही साथ ही आपके जीवन काल में कौन से गलतियां नहीं करनी चाही तो आई दोस्तों बात करते हैं पूरे विश्दार से दोस्तों आपको बता दें कि पिछले कुछ सालों से इस रासी के जो लोग हैं जो आपके जीवन में सबसे ज़्यादा परिशान हैं जहां दोस्तों बारमार में विश्द में कुल जितनी भी रासियां हैं समस्त रासियों में से आपकी ही एक रासी एक लोता ऐसी है जिनके पि रही है कि आज रात 12 बज़े से आपके उपर तांतरिक क्रियाएं कुछ लोग करने वाले हैं यूँके हैं तो दोस्तों आपकी जीवन काल में शंकट आने वाली है जहां दोस्तों पर दोस्तों इस वार जो आपके उपर शंकट आने वाले हैं जो मुस्यवतें आने वाली है इ आपने परिवार के साथ बातों को तो सेयर करते हैं जो भी आप अपने चीवन काल में चाहते हैं लेकिन दोस्तों इनके साथ ही साथ जो भी आपके संगे समंदी हैं जो भी आपके पास रहते हैं जो भी आपके दिल के करीब रहते हैं दोस्तों आप भी उनसे अपने जीवन की जो भी बाते हैं जो भी आने वाले क्रिया कलापे हैं उन सभी की जो बाते हैं आपने जीवन काल में आने वाले योजनाओं के बारे में सभी को बता देते हैं तो दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह आपकी गलती है और इनहीं के कारण दोस्तों आप सभी के जीवन काल मे जो भी शमसियां आ रही हैं नहीं से शुरुवात होती है जिहां दोस्तों आपको बताने की सबसे पहले वेक्टी आपके बारे में जानता है कि आप किस परकार के इंसान है फिर दोस्तों धेरे-देरे आपके साथ रहकर उनका देखने का नजरिया बन जाता है और दूस्तों वे आप से ही जलन सिल के भावनाओं से बहुत कुछ करने का प्रियास करते हैं और दोस्तों आप इननों बातों को समय शमय पर नधर अनदाश करते आ रहे हैं दोस्तों याद किजी कि पिछले समय अंतरान में भी आपके जीवन काल में ऐसे कई लोग आए हैं जो कि आपके साथ रहकर आपको धोखा भी दिये हैं और कोई ऐसा भी लोग है कि दोस्तों धोखा देने के बाद आप से मिलने की ये बहुत ही परकार के कार भी वो लोग करते हैं और दोस्तों पिर आप उनके तिल्ग को उनकी आगे हार बेडते हैं, तो दोस्तों ये आपके सबसे बड़ी गलती है, क्योंकि दोस्तों बगवान सिर्किट सिन्जि काते हैं कि किसे भी इनसान को एक बार माप करके अच्छा इनसान बन जाओ, लेकिन दोस्तों दूबारा उनकर विश्वास करना जीवन की सबसे बड़ी गलती होगी क्योंकि दोस्तों जो इनसान जेसा था वो वेसा ही रहेगा आप उन पर बिलकुली विश्वास ना करें तो दोस्तों आपको अपने जीवन काल में इन बातों को याद रखना है कि जो इनसान आपको जीवन काल में कभी भी दोखा दिये हैं कभी भी आपको चल किये हैं तो दोस्तों उस इनसान की अप एक बार सिर्फ पहचान करना है और दोस्तों उनसे आपको दूर जाना है जहां दोस्तों उनसे आपको बात भी नहीं करनी है जिससे दोस्तों आप उनको अपने जीवन काल में निकाल सकते हैं और दोस्तों यही लोग होते हैं जो दोस्तों आपके साथ रहकर आपके उपर च्छल करते हैं आपके जीवन काल में एक परकार के टोने टोटके करते हैं जिनसे दोस्तों आपको छती आपको नुकसान होते हैं तो दोस्तों आपको अपने जीवन काल में इन बातों को याद रखना है गलतियों को बिल्कुल भी नहीं करना है इसके उपरा तो दोस्तों आपके लिए आपके जीवन काल में एक और एसी बाते हैं जो कि आपके लिए स सबसे बड़ी गलती है तो दोस्तों आपको अपने जीवन काल में इन बातों को ध्यान रखना है जब भी कोई इंसान अपने दुख लेकर आपके पास आ जाता है तो दोस्तों उन्हें ना कहने की हिमत आपको अंदर नहीं होती है लेकिन दोस्तों आप इनके पीछे की बात को चान भी नहीं करते हैं जहां दोस्तों कई बार ऐसे ही लोग हैं जो कि दोस्तों आपको धोखा देने के चकर में रहते हैं और फिर दोस्तों आप जब उनको पेसे दे देते हैं तो दोस्तों फिर कई दिनों के बाद आप देखते हैं कि आप उनके नजरों में बुरे बन चु यहां दोस्तों, जहां पेसे हमारे जीवन की सभी एक्छाएं पूरी करती है, वहीं दोस्तों दूसरी और हम किसी को पेसे देते हैं, तो दोस्तों हम चाहे कितना भी अच्छा कारे क्यों न कर लें, दोस्तों हम उनकी नजरों में आखिर गिर ही जाते हैं, वे हमसे नजरें च कि ऑपने जीवन काल के क करें लिए चुछ गलत काल दोस्तों आपको इन पातों को बहुत ही ध्यान रखनाए कि अपने जीवन काल में कोई बी करीभी लोग से लैन दें ना करें च्क कैसा यहां आप समय इन्हें दे सकते हैं यह आपके लिए बहुत ही अच्छे हो बहुत भी छोड़ देते हैं जहां दोस्तों बहुत परकार के जो इनके उपर हो शकती है वे सभी कार आपके उपर ये करने लगते हैं जिहां दोस्तों तो आए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आपके जीवन काल में आपके घर परिवार में किसने जादू टोना किया है और आखिर इनसे बचने के लिए आपको कौन से उपाय को करना चाहिए दोस्तों सरपर्थम आप सभी को बता दें कि अगर आपको लगता नहीं है कि आपके घर में किसी का नजर दोस है किसी का काला जादू है तो दोस्तों आपको करना क्या है कि तीन लाल सुखी मिर्च लेकर दोस्तों उन्हें आग में जला दें और जलने के बाद अगर अगर गर में किसी का जादू टोना हुआ है जहां दोस्तों तो दोस्तों इनसे बचने के लिए आपको कौन से उपाय को करना चाहिए दोस्तों आप सभी को बता दें कि आप एक मुठी चावल हाथ में रखकर एक कावन या फिर एक सो आठ बार ओम नवा सिवाय का चाप करके पक्ष किसी ने काला जादू कर दिया है दोस्तों उनका नकात्म परभाव धीर धीरे खत्म होने लगता है और घर का बातावरन बहुती ज्यादा प्रेम पूर्ण होने लगता है और दोस्तों हम आपको एक मंत्र भी बताने वाले हैं जो कि दोस्तों आपको आपने जीवन काल में क अच्छी लगी हो यदि अच्छी लगई हो तो दोस्तों बीडियों को एक प्यारा सा लाइक अवस्ट कर दें और दोस्तों इनके लिए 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 जैमाकाली और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद